आदर्वो सम्मान की योग धर्म प्रमी सज्जनो तथा आर्यवंदो आज कर विशे को कि शुखर हिए मैं अपने वादा के मुत्तबिक फेक सुबा के नौ बजे हैं और लाइब फेस्बुक में मैं आप लोगों के साथ रूबरू हूँ ये प्रशनुत तरी का जो क्रम हमने चलाया हुआ है फिशले रविबार को भी आप लोगों ने देखा था सुना था जुड़े थे उसी शिंखला में आज मैं आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ ये मनी का शेफ जी नमस्कार गुरू जी लिखा है नमस्ते यहां ब्रिजेश मानव राना जी ने भी नमस्ते वेज़ा है पढ़ाम पढ़नी जी नमस्ते और मैं आप लोगों को बता चुका था कल यह हमारा चर्चा का विशे क्या होगा और हमारे भाई लाल वरजी वरण से ये भी जुड़े हैं। और हमारे पुराने साती हैं, पुराने मित्र हैं लालवरजी इन्होंने मेरी सभी पुस्तकों को मंगवाया है और पुस्तकों के बादे में मैं आप लोगों को जानकारी दिदू मनिर प्रकाश कर्षप भाई जी नमस्कार नहीं नमस्ते कहो जी जी दिलनवाद देखिए यहे फुस्तके मेरी हैं जो अब तक मैं लिख चुका हूँ छापा जा चुका है मस्जिद से यर्शाला की और और इसमें मैं मुनो बैथा लिखा हूँ मैं मस्जिद को क्यों छोड़ा यर्शाला क्यों आया इसमें यह सारा विशय दिया हुआ है और यह समाज में क्या देखा क्या पाया क्या हो रहा है उसे भी दर्शाया हूँ साथ साथ ये दूसरी पुस्तक है मेरी ये भी पहले ही पुर्व इमाम के कलम से वेद और कुरान की समिच्छा लेकिन पुर्व इमाम की कलम से एक पुस्तक और निकली है अभी जो बिल्कुल आप लोगों को भेजा भी हूँ ये दूसरा नमबर की पुस्तक है दूसरी बार मैंने लिका और फिर उसके बाद मैं ये लिका आकल पर दخल ना देने वाले धर्म और मजब के वहेद को क्या जाने ये विशेश करड़ लाक्टर असलम कास्मी के जवाब में लिखा था और उसके बाद ये दो पुस्तक है ये बेचारे ने जवाब दे कर फसाया इसलाम को ये मुश्विक सुल्तान को जवाब में लिखा और फिर ये पुर्व इमाम के खलम से इस बिलकुल नया विशेख को आप लोगे सामने रखाओ और एक पुस्तक मेरी और आ रही है जो ये जाकिन नाई के पुस्तक के जवाब में लिख रहा हूँ जाकिन नाई के ये पुस्तक है क्या पुर्वान इश्वर ये ग्रंत है इसका जवाब मैं लिख रहा हूँ थोड़ा बाकी है उसमें लगबग चार सौ पेज इसमें आ रहा है इसमें मैं दिखाया हूँ पुर्वान इश्वर ये ग्रंत नहीं है इश्वर ये ग्रंत वेर है तो कियों और कैसा गुशारा मैं देखाऊंगा और आप लोगों कोई भी मालूम है कि जाकिन नाइक को जब मैं 2003 में घहरा तो उसने ये 2004 के एक जनवरी में गुंबई में एक सेमिनार किया गुंबई में एक सेमिनार किया था जिसमें मुझे निमंत्रन दिया इसका मतलब मुझे बुलाने का कारण क्या है जरूर आप लोग समझ रहे होंगे कि उससे पहले मैं उसको घिर रखा था इसलिए 2004 के एक जन्वरी में इसने मुझे बुलाया इसका मतलब उसका विरोध मेरा पहले से चल दा था किसी के बहकावे में मैंना आवे कि किसी ने जाकिन नाई के उपर आपती जताई हो नई महेंदरपाल से पहले किसी ने आपती नहीं की थी और महेंदरपाल की आपती वेद में हजरत मुहम्मद का नाम उसने बोला उसी को मैं जवाब लेने के लिए डिवेट के लिए खुली चुलोती दी सारवदेशिक लेटर हैड के लेटर हैड में विमल बधावण épisode के सिंगनिचर में जो बिमल बधावण जी उन दिनों में सारवदीच सभा के मंत्री थे आज तो सारवदेशिक बाइदिक सिद्धां की बिरोदियों के हात में है लेकिन ये सारा काम मेरा पहले से चलता आया है यह इस तरीके से दिखे 2004 के एक जन्वरी में मुझे इसने बुलाया 2004 के एक जन्वरी से पहले अगर मैं उसके उपर कोई सवाल जबाब ना किया होता तो वो क्यों बुलाता ये सारा निमंतरन आप देख रहे हैं ये उसी काई है सब ये पीस मैंने इस MBBS मुन्ना भाई को बोला कि पीस डबल रोटी वाली पीस है ये इन दिनों में उन दिनों में इन सब को बुले है ये 277 का निमंतरन है तो खेर इस तरीके से मेरा काम बहुत पहले से मैं च्छिड रखा हूँ मुसल्मान लोग तथा कतित पैगंबर मुहमद का नाम लेने के बाद उन पर शांती रहे ऐसा हर बात क्यों बोलते हैं वाई क्यों बोलते हैं तो क्यों का जवब तो भी देंगे जो बोलते हैं लेकिन मेरे से जवाब लेना है तो मैं इतना कहूंगा कि अल्ला से जादा मरियादा मुहम्मद का है इसलाम के नजदी के इसलिए मुहम्मद के बर रहमत भेजो के बर इतना नहीं सल्लालाई अली वसल्म के बर इतना ही नहीं जब मुहम्मद का नाम आएगा तो सल्लालाई अली वसल्म कहना पड़ेगा कि अल्ला उस पे रहमत भेजे कि वैल इतना कहने है यह यूं करेंगे बोसा लगाएंगे यह ब्रेड भी वाले ज़्यादा करतें इसको तो अल्ला के नाम के साथ मुहमद का नाम जुड़ा हुआ है कुरान खुद गवा है वाति उल्ला वाति उरसूर मैं बहुत बार बोल चुका हूँ के इतात करो मेरी यू मेरी रसूल की मुहमद को पाई भी ना कोई अल्ला को नहीं पा सकता यह इसलाम की मानिता है इसलिए परणी जी क्या सत्याथ प्रकाश में मिलावट हुई है जी हाँ प्रतिराम आरये जी ने सत्यात्प्रकाश का भंडप होड उन्होंने पुस्तक लिखी सत्यात्प्रकाश में मिलावाट लोगों ने जान बूझ करके किया है बहुत से लोग भाई अशोक आरिये जी नो लखा वाले उधैपुर वाले ने लिखा कब तक मौंड हैं उन्होंने तीन विद्वानों का ना हिंदी में लिखें भाई हिंदी में लिखें जहूर्भी का मैं लिखा हूँ कि व्यद according coupleu दर्व उस लेख में आप देखें कुछ टक आकर दिया किस ने तो बेद को कुछ तक की शकल किस ने दी उसे लिपीभध किस ने किया हाद करने वाले यह नाम क्या है इस पष्टी करने में देने की क्लिपा करें धनवाद कि सवाल तो मेरा ही सवाल उठा कर talking आप मुझे लिख रहे हैं वाई विजय आरिये जी यह सवाल तो संपूर्ण आरिये जगत में मैं ही उठा रखा हूं मैं ही चला रखा हूं आज मेरे से मेरे सवाल मेरे से पूछ रहे हैं चलिए इसका जवाब यह है कि रिशीद एनन्द विमोन है रिशीद एनन्द विमोन है रिशीद एनन्द ने केवल काल बताया है राजा इच्छाकू के काल में लिपिबद की गई कागस के अविश्कार होने के बाद लेकिन लिपिबद करने वाले का नाम रिशीद एनन्द ने भी नहीं खोला बागी कुछ लोगों का ख्याल है कि वेद व्यास ने किया रिशीद एनन ने उसे नहीं माना क्यूंकि वेद व्यास का काल महाभारत काल में है महाभारत काल में वेद व्यास थे पर रावन को चारों वेद कंटस की और कैसा था इसलिए ये बेतु की बाती हैं तब रिशीद एयनन ने इसको भी नहीं माना या भाटी जी नमस्ते पंडी जी ठीक है जी नमस्ते यहां अंग्रेजी में इन्हों ने क्या लिखा है परसी धर्म के बारे में क्या ख्याल है ये वीचार है इसमें भाई राना जी मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ लिख करके भी दिया हूँ कि धर्म का आदी स्रोत जो है वो हो वेद है और उस लेक में मैं दिया हूँ ये पार्सी मत कैसे चला पार्सियों से यहुदियों ने कैसा लिया यहुदियों से इसाईयों ने कैसा लिया इसाईयों से फिर इसलाम ने कैसा लिया ये सारा लिंक वेद का है वेद से ही ये चलत शुरुवात होता है या शुरुवात होता है राजीब नयान जी शुरुवात होता है क्या शुरुवात होता है आप हिंदी भाशी हो करके भी नहीं जानते हैं मैं तो हिंदी जानता नहीं हो मैं मंगला भाशी हो शुरुवात में सोई हुई थी तो क्या उस समय भी इश्वर वेद कहता है सूरियय चंद्रमा सव धात gjitha पूर्वमकल पयत ये पहले भी था अब भी और आगे भी रहेगा वी नहीं दूसरी बाथ है कि ईश्वर क्या है पहले जानिए कल मैं तो लिख करके दिया था बोला भी वट्स अप में कि लोग कहते हैं कि यह मानव ने भगवान गला यह इश्वर को बडाय ऐसा नहीं हो सकता भगवान यह जो इशीक काना मैं यह उसको भगवान केते हैं इश्वर उसको कहते है जो स्रिश्टिक रचना करे उसको स्थीति में लाए उसका प्रल foul करदे उसका दाम देवता उनको कहा जाता है जो देवत्तों के गुण जीन के अंदर में है इसलिए इश्वर ना रहने का कोई सवाली पैदा नहीं होता अर्विद राना जी लिखा गुजरात गुरु जी हिंदी हमेशा बोलते है पापी को माफ कर दो पर हिंदु हमेशा बोलते है पापी को माफ कर दो पर आज के टाइम में ये सही नहीं है आज के टाइम नहीं कभी भी सही नहीं था यह जो बोलते हैं माफ कर दो वो भी गलत कहते हैं उस तरीके से नहीं माफ करना न करना वो हमारे और आपके उपर निर्वर करता है हम छोड़ भी सकते हैं नहीं भी छोड़ सकते हैं तो जो पापी है वो पापी का तो कामी है पाप करना अब आप दया करते हैं आप छमा करते हैं वो आपके हिदय की विशलता को दर्शाते हैं कि आपके अंदर में वो माद्दा है जैसा किसी दुबले पतले आदमी ने एक पहलवान को मार दिया पहलवान उससे बदला ले सकता है, तथा भी उसको छोड़ देता है, वो छमा कहलाता है, और कहीं पहलवान ने किसी दुर्वल को मार दिया, दुर्वल ने उससे बदला ने लिया, उसको छमा नहीं कहा जाएगा, उसकी मजबूरी, उसको मजबूरी कहा जाएगा, नमस्ते प यह बहुत सारे बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं इसलाम का उन्मूरन कैसे हो सकता है यह उन्मूरन आपको करना नी पड़ेगा वो अपने आप में हो जाएंगे जो बढ़ता है उसका नाश होता है और यह संदीप लाल जी हमारे भाई ये फीजी से हैं पर ये लाल तो अपने लिए लिखते हैं लेकिन ये लाल नहीं है इन्होंने मुझे तीन बार मेरा प्रोगराम दे करके आनन फानन में मुझे फॉरण पास्पोर्ट बनाने की लिखा और मेरा पास्पोर्ट लेफ्स हो ग लाज चोगणी है इनकी और ये पी आर रोहित वत्स का प्रमान जी हां नमस्ते रोहित वत्स का प्रणाम जी नमस्ते नमस्ते विपिन ध्यानी वेद में आराधना की विधी और समय बताएं नमस्ते विए रोहित में आराधना की विधी और समय क्या किसकी करनी है पहले जानना पड़ेगा पूजा क्या क्यूं कैसी उसको जाने भी न आप आराधना नहीं करेंगे तो रिशीद हैनन्ने बहुत सरली करन करते उसका जवाब लिखा है कि ईश्वाराग्या का पालन करना उसकी पूजा है रोईद बस प्रणाम हरी शिष राहूल जी नमस्ते यह राहूल जी के शिष है हरी जी यह मेरे साथ भी जुड़े भी हैं उन्होंने नमस्ते लिखा है कुण है यह नमस्ते पंडित जी जी नमस्ते मुकुल शर्मा जी मुकुल शर्मा जी पंजाब से हैं हमारे बड़े मित्र हैं और हमने बहुत दिनों तक साथ काम किया है अभी भी साथ काम कर रहे हैं मुकुल शर्मा जी अभी शेक मिस्तरा जी लिखते हैं वेदों में सरवादिक स्तूती किस देवता की की है क्या वो देवता बिना किसी आकार का है भाई देवत्तों का गुन जिसमें है वो देवता है मैं बोला न देवता के प्यांच जर देवता है और पांच चेतन देवता ह यह इस आकाश बायू जल आधी यह पांच जो बताया है वो पांच जड़ देवता हैं और चेतन देवता में माता पीता आचारी और पति के लिए पत्नी पत्नी के लिए पती यह पांच चेतन देवता हैं देवता कौन है पहले जानना पड़ेगा पूजा क्या है पहले जानना पड़ेगा उससे पहले किया जानना समबने पढ़ाम पड़े जी नमस्ते विगाजी सिया सुन्नी की क्या लराई है वो तो मैं पहले बिशले दिन बता दिया था संपती की लराई है पंडिजी को नमस्क पंडित जी मुहम्मद पैगंबर ने दूसरे धर्म के विपरित खोटे और उल्टे कामों को बना कर इसलाम जैसा धर्म बना लिया है लोग इस बात को क्यों नहीं समझते अब लोग क्यों नहीं समझते हैं लवकुष जी यह तो लोगों से पूछने पर पता लगेगा महंदर पर कैसे बता सकेगा लोग क्यों नहीं समझते हैं आप अगर समझते हैं तो आप शोड़ दीजी आप जान लीजे सच्चाई को आप बहुत अच्छा होगा पर आपने नमस्कार लिखा है नमस्कार भी शब्दा सही नहीं है विजय आरी पंडिजी अंतरिश का बनाने का अर प्रितिवी के अलावा भी कोई जीवन संभव है इस बर्मान में जी हां आठ बसु बतायागे हैं और बसु उनी को कहा जाता है बसायीती यहानि जहां बसते हैं उसका नाम बसु है रिशीदहरा ने सत्यादप्रकाश में प्रकाश डाला है सत्यार प्रिकाश पढ़िए मैं तो आप लोगों को बार बार निवेदन यही करता आया हूं, करता रहूंगा कि सत्यार प्रिकाश ही एक ऐसी धरुहर पुस्तक है जो सभी शंकाओं का समदान आप उस पुस्तक से पा जाएगे पंडी जी अंतरिश्ट का बनाने का आर्थ क्या होता है फिर दुबारा लिखे आपने क्या मुनु पहला मुनुष था जी नहीं संदीवलाल जी मुनुष पहला मुनु नहीं था वो पड़ाय के बाद के हैं और एक इस्तरी एक पुरुष से मुनुष पृतिवी की रचना पवनियान फिर निषान जैज लिखते हैं प्रनाम आचारी पंडीक क्या हिंदू शब्द वेद में नहीं है विराज दंीशण पुपनिशाद कहीं नहीं है हनुमान focusing के लिए उन्य नहीं जाले साथ जूद के लिए बुलाए गया है उसमें悦 ब्लान पर बुला आप लोगों ने दिखाओगा मैं इस पर जदा समय मौन रहा क्योंकि वह हमारे विचारों का नहीं था क्या आधी तीन है और अंत एक आधी तीन अंत एक है क्या कि भैस सवाल इस पश्ट करिये आदी नहीं अनादी तीन है इश्वर प्रकिति और जीव नमस्ते पंडी जी ओम पाल जी चेखे नमस्ते जी मुकुल शर्मा जी नमस्ते पंडी जी प्रतिवी के प्रारम से इंसान नहीं थे कि आधि वे में हजारों साल परी ती पर सिर्फ रहा है तैब इश्वर को कौनता था कि इस वर को कौनता था इस वर तो इसमंतों पूझने वाला जब आएगा तभी तो पूझेगा बाई मेरे पास लेटटप ने होगा तो मैं इसको चलाना नहीं जानूंगा चलाना नहीं पाऊंगा और मैं जब नहीं रहूंगा तो इसको चलानी पाएगा तो इसी तरीके से पूजा करने वाला जब आएगा पूजा करने का सोभाग इश्वर को जानने का सोभाग केवल मुनुष को है मुनुष को छोड़ कर किसी अन प्रानी को नहीं या डायनासोर हो या डायनासोर का बाप हो वो नहीं जानेगा तो मुनुष आने के बाद ही मुनुष के लिए ही उपासना है इश्वर को जानने का तरीका केवल मुनुष ही कर सकता है लोकेज जी लिखते हैं I am a great admirer of you Sir, your knowledge on all religion is wonderful Sir, I want to now if you have any plan to come to Bangalore तो Bangalore में आप बुलाएंगे वहाँ प्रोग्राम रखिये मैं आऊंगा Bangalore में उस समय जब मैंने एक को शुद किया था जो जामि अजर से पढ़ कर के आया उसको मैंने पहाडगा जारिय समाज में एके शौरपात पर डिवेट किया डिवेट में जब हार गया वह वैदिक धर्म को स्विकार किया तो उसको Bangalore में हम गए थे ओम शांती धाम में एडमीशन कराने के लिए और उसके बाद Bangalore के कुछ हमारे साती लोग हैं जो मेरे साथ जुड़े भी हैं तो उन लोगों से संपर्क निरंतर होता रहता है और मेरी पूस्ता क्या और मेरी CDD वीडियो निलों में चलते थे उन सब को मंगवाया जाकिन नाइक के पास हार गया रवी शिंकर उसके बाद की घटना है तो बैंगलोर में प्रोग्राम बनाईए मैं आउंगा लोगे जी लालबर सिंग जी वेद और कुरान में मोलिक अंतर क्या है क्या वेदा की रिचाएं परिस्थितियों के अनुसार रची गई जैसी कि पुरान के साथ है जी नहीं लालबर जी ऐसा नहीं है परमात्मा का ग्यान परिपूर्ण है इसलिए परमात्मा को बदल बदल करके ग्यान देनी क्या वो शक्तानी होती आज ही मैं एक लेक लिका हूँ जिसमें आप देखेंगे फेस्बूक के पेज में ही पाजाएंगा उसमें पुरान में अल्ला ने सुरा इबरहीम आयत नमद चार में बताया है कि वामा अरसलना में रसूलिल्ला बिलिसान गव्यान लियुबैन लहूं कि हर एक ओम की जुबान में उसी जुबान में ही मैंने पेज़ंबर भेजा तो मैंने यहां सवाल उठाया कि मानुव धर्ती पर जब आया तो जनम लेते ही जुबान खुलते ही उसकी जुबान से स्वर निकलते हैं यह स्वर है यह स्वर निकलते हैं और वो स्वर केबल संस्कित में है किसी अन्ज जुबान में नहीं है तो जब स्वर मानुव धर्ती पर आया जुबान खोला सवर निकला सस्कित में इसको हम अक्छल कहते हैं तो ऐसे सस्कित जुबान में अल्ला ने किसको पैगम कौन सा पैगमबर भेजे अगर सस्कित को हम छोड़ भी देते हैं तो हिंडी में बताए कोई इसलाम के जानने वाला मानने वाला इसलाम वालों से चुनोत कि है मेरी लालबरत जी आपके बनारस के सारे मौलानाओं को बनारस में भी इस्लाम का गड़ है और काफी मदस्था वाले पिछले दिन जब लागुए उसमें छेद गंज में ललापूरारी समझ के कारिक्रम में गया हुआ था गया तो पचासों बाल लेकिन वहां पर भी बहुत सारे मौलानाओं लोग आए थे आपने भी देखा होगा तो यह सवाल मेरा केबल इस्लाम जगत से है कि संस्कीत जुबान में अल्दा ने किस पैगंबर को अगर संस्कीत को छोड़ते हैं तो हिंदी जुबान में बता दे पर हिंदो कान खोल करके सुन लेना कि मुसल्मानों का नाम हिंदी अक्षरों में या संस्कीत अक्षरों में रखना इसलाम में मना है इसलाम कितना संकेन है वो देखिए इसलाम में कितनी संकेनता है वो देख कि हिंदी जुबान में या संस्ती जुबान में तो आप नामी में रख सकते ंच how to allah और एंश्वर का होना संभाब मंखा हूं और अने द्धनवाद है आपने समय निकाला है वेद में मुक्ती का क्या मार्ग बताया है पहले जानना पड़ेगा मुक्ती किसको कहते हैं मुक्ती के मानी ये नहीं है कि आप जनम नहीं लेंगे नहीं उसमें मैं बोल भी रखाओं फिर भी बता देता हूँ मुक्ती के मानी वो है उतना एक प्रियर्ड होता है कुछ समय के लिए परमात्मा के आनन से उस आनन को प्राप्त करने का नाम मुक्ती है लेकिन उस आनन को प परता है क्योंकि जन्म और मित्तु शरीर में आत्मा रहने का नाम जन्म निकल जाने का नाम मृत्तु और यह जीव जो है कर्म करने के लिए धर्ती को छोड़ करके और कोई स्थान नहीं है कर्म करने का इसलिए जन्म लाने ले का कोई सवाली नहीं है मुक्ति का मतलब यह नही से लोहा अगनी सम हो जाएगा लेकिन लोहा को निकालने पर लोहा को लोहा रहना है ठीं किसी तरीके से निसद्ग प्रमात्मा से आनन को जट समय तक जटना तेर तक ले रहे हैं उसका नाम ही बुकती है प्रावन और आत्मा दोनो एक है या अलग अलग नहीं प्रान और आत्मा दोनों एक ही है आम प्रान भी कहते हैं आत्मा भी कहते हैं पंडी जी नमस्ते सामोबादी कहते हैं कि हिंदू शब्द सिंदू का बिगड़ा रूप है सामोबादी की हुए हिंदू भी कहते हैं सिंदू का बिगड़ा हुआ सब्सक्राइब है अरिंदम चोहान जी विजय पंडी जी जीवात्मा शरीर के कौन से हिस्से में रहता है गुयाम शब्लाया है यह बाया साइट के यहां पर हिदाय की स्थापना हिदाय का वास यहां होता है अरिया आचायर जी नमस्ते क्या हम इस बात को जूटा प्रमानित कर सकते हैं जो किसी मद्ध एशिया के लेखक द्वारा प्रमानित किया जा रहा है क्या बोला जा रहा है करके हम आरिये बाहर से आये और प्रतम हमने से लगबाने आगे बुढ़ने के लगबत नहीं डिया यू?' पहल कि आए ये लोग बाहर से आये वह तो बात की बात है यह अन्दर वाले पी तो बोला जो अलमानीत क्या बोला जोलन नहरू ने भी डिसकोवर्य विंडिया में लिखा कि आरिये लोग बिदेश से आये जिसके नाक लंबा हैं और कपाल मुचा हैं आधी-आधी बखवास किया है जोलन नहरू को कुछ भी अता पता नहीं है दिल्ली इंवर्सिटी के तीन प्रोफेसरों ने ये सिद्ध कर परेतर हैं कि आरिये इस देश के मूल नबाती के इस देश का नाम इसलिए आर यीवर्त है मरियाना पुरुषणतमराम को हार ये पुट्र क्यूं कहा गया महावारत वाला सिरियल में गांधारी अपने पती को आरियो पुत्र क्यों कह रहे हैं उसके बाद वाला सिरियल चानक वाला में भी आरिय वीर आरियो युद्धा क्यों कहा गया इसलिए सच्चाई को अपनाईए सच्चाई को जानिए इसा का सौवर्ष पुर्प ये बात गलत है आदी स्रिष्टी से इवेद है जबसे स्रिष्टी की रचना हुई है परमात्मा ने पहले ग्यान दिया है उसके बाद मानव का कर्म आया है ग्यान की बिना कर्म का कर्म संभबने होगा इसलिए पहले परमात्मा ने ग्यान दिया है बेद का अर्थ पुस्तक का नहीं है बेद का अर्थ होता है ज्यान विद जाने की वीषणरेन विर क 농 यंब यह सब बेद की अर्थ होते इसलिए बेद की मानी छोता है ऑंड़ी तीव भेदों के इश्वर का अस्तित्य होने वो कोई वस्तू थोड़ी है तो अस्तित्त क्या है इश्वर के अस्तित्त को जानने के लिए पहले जानना पड़ेगा समझना पड़ेगा सत्या प्रकाश पड़ेगे तो उसमें समधान पा जाएंगे आप रिशीद एलन ने परमात्मा के नामों का वर्णन किया है कौन इश् करता है यह दिया है पर्मात्मा का नाम कि यहां अमित चौधरी जी लिखे पंडीजी वेदों में इश्वर का अस्तित का बाई नमस्ते जी मैं आप से मिलना चाता हूं आप कहां मिल सकते हैं मेरे को बताएं वैदिक धर्म को जानना है जानना चाता हूं तो मिलना जरूरी क्यों है क्यों मिलना चाते हूं वैदिक धर्म को जानना चाते हैं तो सत्या प्रकाश लीजिए संतोर जी कहां राठोर जी आप मद्द प्रदेश के लग रहे हैं तो आप जिस कहीं के भी हो आपके नजदीक मारिय समाज होगा उस हारिय समाज में जाएं सत्या प्रकाश लीजिए सत्या प्रकाश को पढ़िए आप सब जान जाएंगे परमात्मा के बारे में रेनू राना जी क्या लिखते है पंडिट जी रिग वेद में दस दस रजाओ और मुन के कभी लोग यह राजा फाजा का किसी का नाम वेद आप औरुशी है वेद में कोई वेक्ति विशिष की नाम की चर्चा नहीं है वेद इतिहास नहीं है वेद काव नहीं है वेद ग्यान है विशुद ग्यान आदेश और निशेद क्या करना क्या नहीं करना है यह परमात्मा का दिया हुआ है परमात्मा का बताय हुआ है विशियों के द्वारा पाइड गलारे दैस में इस वीडियो को हर कोई भायों से बेहनों से निबेदर है कि आप लोग शेर करें लाइक करें और सबस्क्राइब भी करेंगे हिंदी दुनिया हमारा स्वभाग है कि आपने हमें एक प्रकार सनातनियों को जीने के एक शैली बताने का काम किया जिसे सनातनी लोग भूलने के कगार पर था बहुत बहुत धनवाद बाता जी आपको ये जान लीजेगा मुझे इस दुख तो इस बात से है कि मैं तो दूसरे संपरदा से आया हूँ और मैं जान गया हूँ और आप लोग का है आप लोग नहीं जानते बतलाएए मेरे लिए ये तकलिफ वाली बात आई कि नहीं है इसलिए सनातनी बनना जरूरी है तनातनी मत बनिये पर आप लोग तनातनी बने हुई हैं और तनातनी बनाने वाले ये जतने आपके गूरू है अब साहिं बाबा पर चड़ावा चड़ा रहे हैं अब साहिं के उपर करोडों चड़ावा आता है आप वो हॉस्पिटल को तीन हॉस्पिटल को ते रहे हैं अब ज Alma से ताल 큰 वाटैनें लेइए तो सब्ससा नहीं वें दर्म एक ही धर्म मनुश्मार्टित्र के लिए यादि स्रिश्टी से है इसलिए सनातनी यह आप लोग के गुरू चाये वह जितने भी गुरु आप लोग है साही बाबा हो यहाँ इस समय तीन चार जेल में है अब यह दाती दाती है यह दाता है यह वही जाने इस पर भी शिकन जाकस गिया है यह सब चरित ही लोगों के चंगूल में हिंदू ही फसे पड़े मैं नहीं समझ पाया अब वो हरदेव जी क सुना होगा कल दूर दर्शन में जो हरदेव के पास भी इस तरीके से मजमार लगाए हैं जबके वह भी अवैदिक है कौरानिक है अब वो कौरान को वेद को गीता को सबको एक मानदा है जबके उस मुर्खानन को पता ही नहीं है अब उसके लड़की ने दामात के उपर केस किया हुआ है वो संपत्ती को किस तरीके से हरपा है इंदुर दर्शन में कल दिखाया गया है तो हिंदू गुरू बनाओ जानकर और पानी पियो चानकर इसलिए हिंदों को पहले जानना चाहिए यहां तक मेरी बात है कि मेरे लिए कह रहे हैं आपके मैं भुले बटके को र प्रस्तुत करना हूँ सही क्या और गलत क्या है मेरा काम के बल सत्त और असत को लेकर क्या है सत्त का उजागर करना और असत को भी सामने उठा कर रखना कि विचार आपके उपर है कि आप विचार करके सत्त को अग्रहन कीजिए असत का त्याग दीजिए यह है और सत्त कहां ह उसको खोज कर निकाल कर प्रस्तुत करना आप लोग के सामने में वो मेरा काम है और आप लोग जो इसको ले रहे हैं वो आप लोगों का पुरशार्थ है आप लोगों का परिश्णम है आप लोगों की मेहनत है आप लोगों का लगन है आप लोगों की रूची है सत को जानने का इसलिए मैं आप सब लोगों का शुक्र यादा कर रहा हूँ कि मेरे साथ जुड़ करके आप लोग सत को जान पाएं कल भी आप देखा होगा हरी सिंह, सनेही जी जो हमारे बड़े आचे मित्र है उन्होंने मेरी प्रशनसा में क्या-क्या लिखा है कल मैं आप लोगों को वर्टसप के मादम से भेज भी दिया था कि हरी सिंही जी ये सोनीपत के रहने वाले हैं सोनीपत नगरारियस समाज के यादिकारी भी रहे हैं या अध्दापक रहे हैं अब पहले जीवन में अब रिटेर होने के बाद रिशीद एनन के विचार धारा को जन जन तक पहुचाने में लगे हुए है तो उन्होंने मेरी तारीफ में और नमालूम क्या-क्या लिखा मैं आप लोगों को भेजा था अब ही यह मालनी है आधित राज गुप्ता-जी हमारे साथ जुडेव। भीह हैं बहुत पहले से तीन दिन संध्या ना करने से यह जो पवित क्यों अपवित्र हो जाता ए अगर कहीं मिला है तो उस किताब कहाला दीजेगा मुझे लेकिन हमारा शात्र का कहना है कि नातिश चतितो यहाँ पुर्वम नुपसते यश्चे पच्चिमम से शुद्र बदभज करिया सर्वेसमाद दूज करमना कि वहों मानव जो सुबह और शाम दोनों समय संद्या नहीं करता उसको अपने कूल से हटा कर शुद्र कूल में ढखे लो हमारी हाँ पर शुद्र उसको कहा जाता है जो संध्या नहीं करता है उसको शुद्र कहा जाता है शुद्र के माने सफाई कर्मचारी नहीं है जो आज राज नितिग्यों के माध्धम से ये सारा चल दा है और ओवैसी को कल सुना कि ओवैसी ने बुला मुसल्मान और दलितों को एकत्र होना पड़ेगा अरे ओ वैसी का बच्चा सुण पुरान में अल्ला ने अनुमती दिया है यानि पहले पूछ अल्ला से जब अल्ला ने गहर मुस्लिमों से दोस्ती तक रखने के लिए मना किया है तो क्या बखवास किये जा रहा है भारत वर्ष के अंदर में मानव समाज में बिगार पैदा करना चाहता है तू बैरिस्टर है यही बैरिस्टर ही पढ़कर क्या आया है खाक बैरिस्टर ही पढ़ा है तू मानव समाज के अंदर में बिगार पैदा करना चाह रहा है और ये बीजेपी वालों को दोश दे रहे हैं बीजेपी वालों को दोश दे रहे हैं कि गुलाम नभी आजाद और सहिफद्दिन सोज अब सोज है या सोच है वो सोचते रहेंगे क्या सोच है पता नहीं ये क्या बोलना है तो ये तो इसलाम की बोली है वह उनलोगों को मन की बात थुड़ी है कुरान का हुकम है अल्ला का आदेश है वो तो इसलाम की बात कर रहे है असद द दिन ORS भी पर असद द्न ORS को ये पता ही नही है कि अल्ला ने लायत तकिसल मुविन उनल काफिरिन हुले मिंदूरिन मुविनीं के लिए मना किया तु की सारी जणकूब मिला रहा है एक। किस दलीद को मिला रहा है। आप दलीद है कौन हमाई यह पर दलीद शचब्द ही नहीं है। और ये राजनेता सब दलित कहके लोगों को पद्ध दलित कर रहे हैं और इसमें से कोई दलित भी नहीं है चाहिए वो रामभिलास पासवान दलित नहीं है और ये मुम्मत्ती या मायावत्ती ये भी दलित नहीं है और जो भी दलितों का मसिहा बने में हैं ये कोई इसमें से क वो कहा मिला वो परमान हमें दीजिए नमस्ते पंडी जी ये पाइल जाट जी लिखते हैं नमस्ते पंडी जी आप बहुत महानकारी कर रहे हैं आपको सत सत नमान ने बैंजी ऐसा नहीं ये ये मैं काम कर रहा हूं ठीक है मैं तो अपनी जिम्हादारी ने बारा हूं कि मैं जो उजागर करने में लगाऊं लेकिन बेहन जी मेरा धन्वाद क्या ये धन्वाद तो आप लोगों का है कि आप लोग समय निकाल कर मेरे बातों को सुनने हैं या मेरी बातों को सुनने हैं मेरे साथ जुड़ रहे हैं इसलिए तो मैं आप लोगों का शुकर गुदार हूं आप का धन्वादी हूं कि आप लोग समय निकाल कर सत को सुनना चाहते हैं क्यूंकि लोगों ने तो सत को तिलान जली दिया है सत को सुनना नहीं है अशत के पक्षदर बन गये जैसा एक उधारन में दे रहा हूं कि अर्जुन ने जिन्दगी में कभी जूट नहीं बोला उस अर्जुन को हमने वीर कहा और जिन्हों ने घर के संपत्य को जुआ के बादी में हारा घर के कुल बदू को भी जुआ के बादी में लगा दिया उन देश में जुआड़ी को धर्म राज काना कहां तक सही है इसलिए पाट गलत पड़ाया गया आप लोग समय निकाल कर मेरी बातों को सुनने हैं मैं आप सब लोगों का धन्वादी हूं शुकर गोदार हूं यह पंडी जी नमस्ती ये सते निमिश्रा जी ने नमस्ते भेजाए नमस्ते साब ये म Sulloj Kumar और राजपूत नमस्ते नमस्ती जी यह क्या कौन लिखा क्या पंडी जी मेरा आप से प्रात्ना है कि आप हफते में कम से कम एक बार जंता से सीधा जुड़े और सनातन को जनता है हमें समझाए है हम मैं तो ये मेरा समय निकलता है तो मैं ये करता हूँ लेकिन असल में मैं भी गरस्ती हूं भाई रोजी रोटी का साधन मेरा ये प्रचार कारिये इसके से वह और कोई नहीं है तो प्रचार कारिये में लोग मुझे बु बाकि और तो कोई देने के लिए इस तरीके का मन नहीं बनाया है और अगर आप लोग जानने हैं कि ये काम ठीक है सही है तो इसको करने के लिए इसका साधन जुटा देना चाहिए आज तो 35 साल हो गया है मैं बोल रहा हूं कि कोई एक स्टूडियो के बवस्ता करें साल पर प्रिंपाल शर्मा वो मुझे अपने घर से जब 15-20 किलिमेटर दूर है उनका घर वहां से पानी डोकर के लाते रहे बोजन डोकर के लाते रहे सारा काम हुआ तो हिंदू के बात बनाता है करतानी इसलिए मैं कई बार कहा हूं कि हिंदू का बाप पैसा है हिंदू जरूरत पढ़ने पर शेर के मुझे हाट डाल देते पर जे में अगर डाल करके ये काम मेरों को करने के लिए मोहिया कड़ाते होते तो आज 35 वर्ष में मैं सत्व सनातन वईदिक दर्म का संपोन्नू वीश्यों के आंगन में हो जागर कर सकता था यहां साधन की बात है साधन जुटाने की बात है साधन जोटाने की कोई तयानी काम辗त है तो चाहते हैं सभी बिदिए किसे किया जाना चाहिए कैसा किया जाना संबभ है वे साधन जोटाने के लिए कोई तयाने अब मैं क्या बता हूं साथ हिंदी दुनिया वाले अमि ये लव को शारी जेभ पंडिय долटी जी मारशी दैनन सरसुती ने इस्लामिक पुस्तक और आन को अपने सता प्रकायश में भेरत ही है यह लवकुष जी आपने नाम से आरियह भी लिखा है यह शब्द भी आपके गलट है कि रिशी दैना ने खंडलं जा का और 2022 रिशी 1889 यह खंडलं की मानी है चूर सरो कर देना निस्त इसका नाम खंडनी है, इसलिए मैं एक छोटा सा शेर सुनाँगा हूँ और पहले भी सुना चुका हूँ बहुत बार, कि आइना चेहरे का हर दाग दिखा देता है, उसकी फितरत का तकादा है, अप शिक्वा कैसा, आप सत्यात की तनकीज से नाराज नहों, अपने चेहरे को ह धोर डाली और यह गुस्सा कैसा यह हमारे बड़े मित्र उत्तम चन्जी शरर के यह शेर है जो पानी पत खैल बजार में रहते थे कलंदर चौक में जिनका मकान था हमने लगबग आठ नो साल हम साथ रह करके प्रचार क्या यह शेर मानिये शरर जी का है वो मैं आप लों को सुना है और मैं निवेदन किया कि सता प्रकाश में रिशी दैना ने जो अलोचना किया है उससे आप नाराज मत हुए उसमें जो दाग आपके चेहरे में दरशाया है उस दाग को धोईए चेहरे आने के सामने में खड़ा हो जाईए तो चेहरा बिलकुल फ्रेश नजर आएगा इसल मैं माल लेता हूँ कि हर एक की जुबान में अल्ला ने पैगांबर भेजा तो मैं बोला कि जन लेते ही मानों के जुबान जब खुलते हैं तो स्वर निकलता है और स्वर संस्कित में है तो संस्कित जुबान में अल्ला ने कौन सा पैगांबर भेजा क्या ये मैं खंडन कर ओन्हों किया ये मेरा खंडल है ए सस्तित को छोड़िये हिंदी जुमान में कौन सा पैगंबर भेजा अल्ला ने बताए अल्ला के बन्दे बताए कुरान के मालने वाले पर चलने वाले बताए असाद दुद्धीन उभैसी बताएं असाद दुद्धीन को पागान नहीं है राष्ट को तोड़ने का काम चल रहा है राष्ट मुख को विभाजन करने का कारे एक विभाजन तो जिन्ना ने किया है और उस जिन्ना के समर्थन करने वाले जिन्ना ने जो तांडव मचाय था लूट मार काट का मैंने बच्पन में भी अपने बुजर्गों के जुबान से सुनाएं कि जिन्ना ने जब जादी किया है मार काट करो करके उस समय बंगाल में कलकता शहर में कितने हजारों हिंदुओं को मारे गए नवाखाली में क्या तांडव हुआ उसमें महंदास करम चांडगांदी का भी हाथ छोटा नहीं था तो मैं ये निवेदन कर रहा हूं क्या ये सबाल उठाना कंड़न कर रहा हूं मैं तो रिशीद एhneilal ने यही सबाल उठाया अल्ला ने अगर संस्कित जुबान में किसी पैगंबर को भेजा हो तो कोई बताए क्या हिंदी पिर ऐसा अल्ला कि ससकी जुबान में हिंदी जुबान में परशांबर भेड़ेगे मेरा कहना चह्जी है या कोरान का कहना सही है मैं सवाल उठा रहा हूँ तो यह सवाल उठाना क्या मैं कंडन कर चाहा हूं आये ना कोई जवाब लेकर के तब पता लगे गसत और असत का जव पर्मान वही है जो जा इश्वान रचना करें तो इसको इस्तिती में लाइविसका प्रणाइब मुनिश्श मात्र का पफल दे और भगवान के द्वारा एक मजट का यह मकः का टांग बनाया जाना संभवन होगा समाझ गए ओंपाज जी ताजेश तिवारी जी लिखते हैं परशन धर्म से मज़व बनाने वाले सभी प्रवर्तकों को उचा इस्थान या उनकी तरी उनकी तारीफ के कसीदे क्यों पढ़े जाते हैं क्यों पढ़े जाते हैं वो तो वही जाने वो दुगंदार लोग थे जबकि ऐसे लोगों ने ही धर्म से मज़व बना बना कर मनुश को मनुश से जगडा कराया जी बिल्कुल तिवारी जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आपने बिल्कुल सही कहा इस पर ही मेरा 35 वर्षों का काम है मज़व का काम है मनुश से मनुश को जुदा करना और धर्म का काम है मनुश से मनुश को जोड़ना इसलिए धर्म एक है मज़व अनेक है मज़व मनुश के द्वारा बनाएवे होते हैं और धर्म इश्वर प्रदत्व होता है सूरज किसने बनाया मुश ने या सृष्ट सुष्टी के रचनाकार हैं सुष्टी के रचाइता हैं वहीं मनुष्ट मनाई हैं इसलिए यह धार्मिक दुकान दाल लोगों ने मानौव समाज के मानौव समाज में अपनी दुकान चलाने के जगडा कहा चाये बोधिजम हो इजम हो सिक इजम हो या इसायत हो या इसलाम हो ये जितने भी इजम है ये सब मानों समात को टुकडों में बांटा है परमात्मा के पास मानों मात्र के लिए उब्देश है यथे माम बाचम कल्यानी माबदानी जरेप्या और कुरान का उब्देश या युहल लजिना आमनू ह भगवान शीव के जिक्र है इसके बारे में मैं जानने का इच्चु को वही ऐसा है ये वेज में मैं बोला ना किसी व्यक्ति विशिश की नाम की चर्चा नहीं है अब कुरान में है या नहीं है कुरान में भी शीव की बात नहीं है वो भी गलत आपने सुना है कुरान में आदम को शीव कहा गया ऐसा नहीं है ये पिशली दिन मुफ्ती इलियास नाम का जो उत्रोला का रहने वाला वो मेरे पास मेरे साथ कई बार मिल चुका है उत्रोला आरियस समाज में मिला है उसके बोला कि मेरे माता और पीता शीव और पारवटी है वो आदम और हवा के लिए बोला कि वह जिए पेरा पहला सवाल शीव शब्द इसलाम में जाइज है या हराम है तो पर शीव और पारबती को माता पीता की और केसे माना जाएगा ये मैं जवाब दे रखाऊं यूटूब में उसका वीडियो मेरा लगा हुआ है वीजय जी क्या लिखना है फिर पंडे जी रिशी किसे कहा जाता है और रिशी बनने के लिए क्या करना पड़ता है रिशी उनको कहा जाए रिशी वही मंत्र दश्टा हो जो मंत्रों के साच्छतकार करते हैं मंत्रों के दरश्टा होते हैं उनको रिशी कहा जाता है इसलिए मंत्रों के साच्छतकार करने वालों को रिशी कहा जाता है विजय जी रिशी बनने के लिए क्या करना पड़ता है रिशी बनने के लिए उनके तप उनके साधना उनकी भक्ति उनकी मन की शुदता आधी आधी ये सब रिशी वही होते हैं जिनके अंदर में जिनके मन में किसी प्रकार का कोई दोश ना हो वो रिशी कहलाते हैं समझ गये वेज़ा बबो अश्वनी घोश अश्वनी ये सेम घोल टाइम सिस्टम एक था भाई के लिगे चो गोश्वा वो आमी तो पोड़ते बाची ना नमस्कार पुर्णी जी नमस्कार जबबु दादा ठीक है भाई नमस्ते ये गोवरा वर्मा लिख रहा हैं बेद सही और कम कीमत पर कहां बिलेंगे वाई आप जब सही लेना चाहते तो कम कीमत पर क्यों लेना चाहेंगे सस्ता सोदा होता क्या है आप जानते हैं बेद मिलेंगे लगबग में और आपको मिलेंगे पंद्रा नंबर हनुमान रोड जोडमल प्रकाशन हिंडोन सिटी और है और है और है रिशी देव से भी आप मगवा सकते रिशी देव आप ले को लेकरके देगे असली बेद सही बेद और हनुमान रोट दिल्ली परतिन सभा से मंगवा सकते हैं प्रादेशिक सभा मंदिर मार्ग से भी मंगवा सकते हैं यह हमारे भाई तहजीव एहमद एक हैं इन्होंने लिखा है कि आदम आदम एज हम सभी इन्सानें के बाप है नहीं सभी इन्सानों के बाप नहीं होगा वो इसलाम कुरान और बाइविल के अनुसार होगा वेख में असंख जीव पैदा अशंखमानों पैदा हुए है, एक इस्तरी और एक पूरु से दुनिया नहीं बनी है तैजीम मियां, आप जान रहे हैं कि आदम और हुआ से दुनिया बनी है, तो आदम और हुआ में पती पत्नी मिल करके, जो संतान उन्हों उत्पन किया, उन स बहुत में उन दिनों में शादी द्यूका होई राज यहां आप तो अपने इंद्र को बीट ऊथ apprendre की पार कि मुंधारी भहिएन और शादी में उप्रत ब कि आ से मथेलने आपके पत्नी यहां मुघ्या है तो वो सिलसिला अधर्म है हमारी यहां पर गोत्र बचाया जाता है मा के छे गोत्र में शादी नहीं होती है एक इवराहीम नाम का एक उसने शादी के आठ किसम को बताये उसमें मैं चोटा से वीडियो बना करके दिया था अभी उसके ऊपर बनाऊंगा अच्छे धंका वीडि जी बाई और रूशी खास जी रूख्या रूशी खास क्या बाई चलो कोई नहीं पंडित जी मुल्ले हमेशा आरोप लगाते हैं कि अथर्वेद में जादू टोना है यह कौन लगाता है आए मेरे सामने कि वेद क्या पढ़ेंगे यह आ नहीं जानते हैं अभी बदर पदे से एक फोन आया था उसको मैं उठा करके दिया था जाकिन नाई को भी रुखा जाकिन नाई को भी वेद में नमालूम क्या क्या अनगर पढ़ा किया है पर उसकी गलती नहीं है गलती हमारे लोगों की है हमारे लोग जो है न यह उनको बड़ावा देते हैं हमारे जो लोग है हिंदू कहलाने वाले यह उनका काम करके दे रहे हैं यह लिखी वी पुस्तक है हिंदु नहीं लिखा है वेद और पुरान में हजरत मौंब तो ये वेद में कहीं नहीं है वेद में किस्सा कहानी की गोई गुंजाश नहीं है ये चोहन सब कहांदी करें पंडी जी आप सब धर्मों के ग्याता है कि अपने आप अपनी जैसे ग्यानी और लोगों को भी बनाने का काम करें अपने सानिध में हाजी मैं एक दो नहीं मैं हजारों के तादाद में बनाया हूं जो मेरी बातों को जानने का समझने का प्रयास करते वो मेरे साथ जुड़े भी हैं वो लोग इन सच्चाई को उš्यागर कर रहा है मैं हजारों की तादाद में मैं यहां क्या अरफ कंट्री में भी बना रखाओ आरिये समाज में कम लोग आते हैं तो मैं क्या करूँ और आरिये समाजियों से पूछिए मैं समाजी नहीं हूँ मैं आ रही हूँ आरिये समाज में कम लोग क्यों नहीं आएंगे जब आरिये समाज में जाएंगे तो आज देखेंगे जगडा और उपर से लेकर के नीचे तक सारवधिशिक सभा से लेकर के साधरन यूनिट तक सब जगा जगणा ही जगणा है जगणा से खाली नहीं तो कौन जाएगा वहाँ इसलिए मैंने अपनी सदस्ता भी निरत करवा दी मैं आरी हूं समाजी नहीं मैं क्या क्या बता हूं यह सब दुकांदारी दुकांदार लोग बी दुकांदारी चला रहें इसलिए रिए समाज अच्छा है समाजी अच्छे नहीं पर इतना ज़रूर जाने कहां अरी वीर जी के सोने के दुकान में कम भी लो दिये और शराब की दुकान में लाइन लगा करके लोग लेते हैं पंडित जी मरशीद हैनन अपने रिगवेद भास भूमी का में इश्वर को खोजने का इस्थान बताया है और उसमें उदर और गर्त वो बेशाम आकार का जिकर किया है ये गर्त वो बेशाम क्या है वो गुहियाम शब्दाय में बोला ना पहले तो बोल दिया जब आप रिगवेद आदी भास भूमी का पढ़ रहे हैं तो उसमें अच्छे धंग से पढ़ करके समझ लीजिए और उसमें पूछने का क्या काम था पंडित जी यह हुसाइनी ब्रहमिन कौन है सुना है यह इमाम हुसाइन की भी पूजा इस इसे है रहे हिंदू तो जो चाहेगा सो करेगा हिंदू तो एक इट सड़क पर रख दीजिए वह सड़क बाबा बना देगा बंगाल में बाली गंजेस्ट्रिशन से पहले बुंद रेल गेट वहाँ पर भी रेल लाइन के नस्दीक एक बना हुआ है उसका नाम रखा बाबा रेले श्वाब अब हिंदू तो जिसको मालेगा वो बना लेगा ऐसान का माले जहां बोलेगे हिंदू वही है और HERE हिंदों की कंबख्ती के कारण ही ये देश में आज उतलबटल मची वी है, हिंदू अगर समझदार होते हिंदू अगर सही अरफों में सच्चाई को जानते होते होते हिंदू अगर अगर उन दिनों में अकबर बाशा को बना लेता तो ना पाकिस्तान का जनम होता है पाकिस्तानी हातंगबादी जर्म लेते काला पहाड का किस्स दरूर सुना होगा पंडित काली चेरण को काला पहाड बनना पड़ा यह सब इतिहास है इसलिए यह मस्जिद जो बनी है न सब मंदिर तोड करके बनाएं गए गए बावर का नाम से भारत में मस्जिद बनाने के लिए लोग उतारू है और राम का देश में राम का मंदिर बनाने के लिए उभिरोद कर रहे हैं इसलिए इसलाम कितना संकिन है मैं और बता देता सुनो ज्यान से सुनो और असद दिन उभाइसी को भी बता देना और येतने भी मुसल्मान ये आते हैं न दूरदर्शन में टी तुम्हारे ये क्या भाईचरा है इसलाम में जरा ये तो बताओ कि तुम हमारी यहां पर सरक छेक करके सरक घर करके नमाज पढ़ते हो पर मक्का और मदिना में हमें जाने क्यों नहीं देते एक सवाल का जवाब दे आसर दुद्दिनों वैसी और ये फहीम बेग और ये जितने भी मुलाना रिजा और ये वो दुनिया बर का जितने भी आते हैं ये सब के सब हरामजादे हैं सब के सब जूड बोल रहे हैं ये भाईचारा बता रहे इसलाम में भाईचारा है क्यों यह हिंदू बिना पेंदी का लोका है गंगा गंगा जास जमना गाय जमना दास ओम नमस्ते तुरसिज्जी नमस्ते पंडित जी आवतारबाद जाने किष्ण भगवान राम भगवान ये क्या है किष्ण भगवान राम भगवान ये महापुरुषते मरियादा पुर्शुत्म इनको ईश्वर भगवान तो कह सकते है ईश्वर नहीं ईश्वर में और भगवान में अंतर में बता दिया मरियादा में कुछ बनेगा ऐस्ट्रमें में कुछ बनेगा इस तरीके सब बदले जाएंगे तो राम में बदलाव हैं लेकिन इश्वर में बदलाव नहीं इसलिए इसरोग का मुख नाम ओम है यह हिंदु जानता नहीं है और यह तो कृष्न को वही इश्वर माने बैठे हैं यह वश्नवी लोग बगलादेश वारल से चल रहा है काई दिल से वह इश्वर को उसने बोला कि समुंदर में बड़े मशली है और समुंदर में बड़ा मशली है तो बड़ा मशली जाने तो मैंने कहा कि समुंदर को कोई एक तालाब को समुंद आता है गडियाल को मचली कहे कुमीर को मचली कहे यह तो उसको पर भी हए हो रहे हैं इस्वर को जानने के बाद ही उसको बढ़ेगा किष्ण को इसवर कहना सरासर ईश्वर के साथ दोखा है इंडों काम कौल करके सुनो और तुम हिंदों के बत्तमिजी की कारण ही ये सारा काम हुआ है जो योगश्वर कृष्ण को तुमने महिलाओं का कपड़ा लेकर पेड़ पर चलाया इसलिए बड़ी बत्तमिजी और क्या होगी और ये गीता प्रेस वालों ने आगनी में घीट डालने का काम किया है ऀएक राम और किष्ण के तो वो मा के उदर से जन्म लि Miche लेगा वाईश्वर नहीं हो सकता है हिंदुी सच्चाई को जानता है जैसी ऑघ्रम क्या है जैसी निए जैसी ने जैसी नम हम राव भ़ऄ नहीं है और राम को ईश्वर मानना खत्रा से खाली नहीं है इश्वर के साथ मजाख है इश्वर का मकौल है इसलिए इनके क्या लिए है भाई राना जिनके क्या लिखा है ला इलाह इलालाह मुहम्मद रर्सूल अल्लाह पर जी इसकी समिक्छा करें भाई ला इलाह इलालाह मुहम्मद रर्सूल अल्लाह की समिक्छा क्या करें ला इलाह इल्ला अल्ला महांस District पूछता हूं कि रसूल को आ जाना सब्मब होगा क्या एकृश्वबाद रही क्या इसलाम में। हीश्वबाद ne मुस्लिम और हिंदों को कौन सी पुस्तक अवश्य पढ़नी चाहिए जी हिमान्चु जी बहुत बहुत धन्वाद आपको मैं सत्यात प्रकाश पढ़ करके सत्तो सनातन वैदिक धर्म को सीकार किया हूं इसलिए यह पुस्तक मैं पहले भी दिखाया था हिमान्चु जी आप द ची देव जी जी से कुछ करदा लेकर वो भी भाई राज आ रही जी ने करदा लेकर तब मुझे बताया कि पंड़ी जी, मैं उन से करदा लेकर कि यह पुस्तक पर डाल दिया हूँ थो मज़्जिद से यरशाला की और मज़्जिद से यरशाला में क्यों आना पड़ा इस पुस्तक में मैं दर्शाय हो इसका चौता एडिशन जाना है इसका पूर्व इमाम के कलम से वेद और पुरान की समिक्षा इश्वर और अल्ला दोनों एक है या नहीं इसकी में समिक्षा लिखाओ अल्ला का निनान में नाम है और इश्वर के सौ नामों का वर्णान इसमें मैं कियाओ और दोनों नामों में आस्मान जमीन का अंतर है इन सब पुस्तकों में पा जाएंगे इसका भी तीसरे एडिशन जाना है यह असलम कास्मी ने मुझे मेरे ब़ ses अग्यां में नहीं रखा और कुरान पर सबसे नामों मुझे मेरे यह को मारू काटो लिखिविस आज की नहीं है तो क्या अल्ला देनान इन गलती को पकड़ लेंगे अगर आज आवश्यक्ता नहीं है तो इस किताब को क्यों रखा गया उस आयात को क्यों रखा गया मनसुख कर लेना चाहिए फिर ये बेचारे ने जवाब दे कर फसाया मुश्पिक सुल्तान ने मेरा एक पांच पेश का साथ पेश का एक पोस्ट था इंटरनेट पे इसलाम जगत के बिद्वान सही जवाब मिलने पर इसलाम सीकार कई वर्षों तक जवाब ने दिया मुश्पिक सुल्तान ने जवाब दिया 15 प्रशंद है उसमें और इसने जवाब दिया और इसके जवाब में ही सवाल आ गया इसलिए इस पुस्तक का नाम बेचारे ने जवाब देकर फंचाया इसलाम को और अभी अभी मैं एक नई पुस्तक और निकाला हूं पुर्वी इमाम की कलम से यह दो पुस्तक की समय उपलब्ध है जिन भाई को मंगाना है वो मेरे से पत्रचार करके मंगवा सकते हैं रिशीदेव.com से भी मंगवा सकते हैं रिशीदेव जी के पास भी यह पुस्तक मैं बेच दिया हूं और मेरी पुस्तक को छापने के लिए भी प्रबंद आप लोग करेंगे तो वह पुस तो यह पुस्तक है कि इस तरीके से मैं लिखतो रहा हूं लेकिन हम चापेंगे कैसे हमारे पास कोई साधन नहीं है और आप लोग उस साधन को जोटाना भी नहीं चाहते अब मैं करूं तो क्या करूं भाटी जी नहीं कहलें कि सभी मित्रों से निवेदर है कि वैदे के प्र प्रचार प्रसार की बवस्ता सही बनाकर दिया जाए मुझे बहुत कम समय में दुनिया में चले विए जितने भी मत्मत आंतर हैं सभी मत्मत आंतरों की दुकंदारी को दुकंदारी दुकांदारों के दुकांदारी बंद कराने में सक्चम हो जाओंगा जैसे कि जाकिन नाइक की दुकांदारी भारत से बंद हुई है मैं जाकिन नाइक वाली बात बता दिया हूं इसलिए ये आप लोगों को करना होगा अगर आप लोग करके देंगे और फिर मेरे से मेरे जीते जी मुझसे जो काम लेना है वो ले सकते पर यहां जूता सलाई से चंडी पार्ट तक सब मुझे ही करना पड़ रहा है मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि आखिर मैं किन के लिए काम कर रहा हूँ तो खैर कुछ भी हो यह मत समझेगा कि मैं आप लोगों को दुख पहुचाना चाहता हूँ दुखी बनाना चाहता हूँ अचा नहीं आप लोग मेरे से काम लेना चाहते तो मेरे साथ जुड़ करके मेरे सामानों को मुहया कराइए आप लोग सुकार आएनंताल प्रतकी सभा के और ने चक्ता नहीं ब्लडव. नों 2 प्रतबार साज का सवी वरस है के करने है रहाक बंगाल यह प्रतिनिति खाम चलिए बंगाल आर्यunda डीनुप ळ क्या, विश्विंदी परिशनदी के अच्छे लेका का और पचा रख थे दिब्गो गैन नौए कांडो गैन चाई उनकी मूल पुस्तक रही है बड़ा तैल का मचा उस पुस्तक उनसे मैंने ये लिखवाया जातीयों जीवों ने शौरुनियों जारा के इस भारत वर्ष के अंदर म इन जातीयों मानों समाज के उत्थान के लिए किन लोगों ने क्या काम किया है उनको याद किया जाना चाहिए ये है और इसमें यहां सामने आप लोगों ने देखा रिशी दैनम यहां है स्वामी बीवेकरन यहां मैं पकला हूँ यह स्वामी प्रणोवनन है जो भारत सेवास्रम संग के संस्थापक हैं रविना ठाकूर है और यह निवेदीता है और इधर भी शाम प्रशेद मुखर जी अर्विंद इस्वाचन बोस खुदिरां बोस राजा राम महों राय बंकिम्जन चट्वपाद्धा इश्वचन वीदसाया और इसमें मैंने यह लिखवाया है देखिए यह रिशी दयानंद तौपोनिष्ट दयानंदों सहरुष होती है और इसमें वो शिवलिंग पर चुआ को चड़ते उतरते दिखाया गया है प्रकाशन ग्यान प्रकाशनी से इस पुस्तक को प्रकाचित किया गया था ग्यान दाभी ग्यानेंद्र कुमार राय हमा को यह मालूम नहीं और यह सिक्स पुस्तक है प्लास सिक्स में पढ़ाई जाती है और आरिये समाज के पास यहां पर आरिये प्रती सब्सकेंडर में प्राइमरी सिकंडरी है सिकंडरी नहीं कितनी स्कूल है किसी आरिये समाजी स्कूल में यह एक किताब यह नहीं चला पाए आरिये समाज बंगाल वाले जितने भी डिंग हाकते हैं यह काम किसी ने करके नहीं दिया छे वर्ष में जो काम महंदरपाल आरिये नहीं किया है मैं दावा के साथ कह रहा हूं यह काम महंदरपाल के सवा कोई कर नहीं पाया बंगाल के अंदर में तो यह हुआ हिन है और यहां आरिये समय ठेगते हैं गहें जैस्वांट आगर समाज है घिक तेड कि यह सब है नांज है करने भाव पंकर जी सो आई क्या बात है राजपूत आरी जी आपने बहुत अच्छा लिखा है और मैं पहले एक ये अरुनाव लस्कोर क्या लिखे है कोलकी कोलकी अवतारे कवे आजबे गुरुदी कोलकी अवतार यहां आमा देरेखाने अवतार बाद नहीं अवतार होई ना यह अवतार बादेर उपर ही तो जाकिन नहीं के दुगंदारी बंदो है छे और यहां लिखा है ये कोई खादमोईद्दीन चुष्टी के लिए आपको बताओं खादमोईद्दीन चुष्टी ने जितना नरसंगार किया हिंदों का अरे मुसल्मानों का बोल बाला भारत में हुआ है इन सब लोगों के कारण जिनको सूफी कहते हैं यह सूफी मीठा जहर है मीठा जहर इन्होंने हिंदों का कतलाम करके या कराके इसलाम का विस्तार किया है यह जितने भी हैं मुसल्मान भारत में उस सब उनीके बंसज हैं सूफियों का इतिहास पढ़िएगा तो पता लएगा आरिये जी रितुराज जी कंट के नीचे दोनों इस्थनों के बीच में उदर के ऊपर जो हिदय देश के जिसको ब्रह्मपूरी जी बिल्कुल ठीक है रहे हैं बस वही है वहां जहां पर रिशी ने बोला है वही आत्मा को यहां इस स्थान में बताया है वहां साइट में हिमाचु जी ने क्या लिखा है चलाने वाले रिशी देव जी से मंगा सकते हैं हाँ वैं बोला तो रिशी देव जी से दिल्ली से पुस्तक मंग वा सकते हैं रिशी वेजरिशी.com www.weezrishii.com यह आप वहां से भी पु भी जाने भी जानने पुरुष और स्त्री से हुआ अर्थात शीव और शक्ति से जब पुरुष और प्रकेती दो है तो ईश्वर का एक होना इसे श्मझा लिख शे होना चाहिए था सौरब जी ना? इसमगर भीकास का निर्मान केवल परमपरा शीव और अध्यर शक्ति के समागम से हुआ है अरे मुर्ग इतना समझाया जाना है इतना बताया जा रहा है तब भी मानने के लिए तैया नहीं अब यह शर्मा है जब आप लोग न जूडते होते तो मैं किसको सुनाता सवाल न लिखते होते मैं जवाब किसको देता और यह लैपटाप इन तिनों में से को खटा कर दिखाओ शर्मा लिख रहे हैं जब इतना बता रहा हूं इतना समझा रहा हूं फिर भी समाजने के लिए तयान नहीं एप शीव है कौन और शीव लेकिन उस शीव के साथ जिस महिला को तुम ने जोड़ा वो कौन है जो दोनों के द्वारा विशुका बनाया जाना संभवनी है स्ष्ष्टी की रचना करना संभवनी है मैं 50 बार बोल चुका हूं इसलिए जो नमाज पढ़ते हैं वहां पर भी तीन चीज तीनों का बगार नमाज का होना संभवनी है नमाज पढ़ने वाला जिनके लिए नमाज पढ़ी जावे और मस्जिद क्या नमाज इन तीनों में से कटाव नहीं होगा आप शर्मा पूजा करते हो सोरव जी पूजा के लिए भी तीन चीज चाहिए पूजा करने वाला पूजा की सामगरी है जिसकी पूजा किया जाए तीन के बगार कहां चलना है तीन के बगार कौन चीज चला सकते हैं कौन काम क कर सकते हैं दुकान दार दूकान में सामान और खरीदार इन कीनों में से को आठाओ बख्वास मत करो पढ़ही लोग ऐसे बेकार की बात हैं अच्छट्रीय हूं और नेपाल हम लोग लेकिन इसका जानकारी देपिलिज किसकी जानकारी चाहते भाई आप उसकी जानकारी लिखी क्या चाहिए पंडी जी क्या कुरान में लव जिहाद करने की कोई आग्या है मैं बोला हूं सुरा निसा आयात नमबर 24 को देख लिए और रिपब्लिक करके एक साइट है उसमें मेरा वीडियो बना हुआ है वहां भी उन्होंने भी प्रचार किया है पंडी जी रिशीद एननन ने कितने वेदों के भास किये थे वह उसमें रिशीद एननन को वेद भास करने कहा दिया है विशीद एनन ने यह जुरुवेद का भास किया था और रोड ने रिगवेद को छेला था पर पूरा नहीं हो पाया उसके बाद भी हमारे विद्वानों ने पूरा किया है कि नाइस विडियो जी धन्वाद रभू कि शरोलिया पंडी जी क्या जीव में गुरू कि बनाना जरूरी है गुरू कौन है पहले जानना पड़ेगा गुरू बनाना यानि प्रकाश दिखाने वाला तो कोई होगा ना रास्ता दिखाने वाला तो गुरू तो यहां पर जो अ नाम गुरू होता है तो वह जान करके बनाना पड़ेगा हाजी हाजी मुहमद आप मुस्लिम हो या हिंदू तो क्या लग रहा है तुम्हें भाई मुहमद का अब्बा तुम बताओं तुम्हें क्या लग रहा है अमीत तिरूपथी क्या आपको लगता है कि हिंदू धर्म पांच संप्रदायों में मिलकर बना है सिख धर्म जाइन बोदी यह सब इसमें से निकले हैं हमारा धर्म का नाम है सत्तो सनातन वैदिक दर्म आदिस्रिष्टी से मनुष मात्र के लिए सत्तो सनातन वैदिक दर्म है इसमें मेरा बहुत साल वीडियो लगा हुआ है तो इसमें से यह सारे निकले हैं पर यह जिस बुद्ध को महत्मा कह रहे हैं बुद्ध का महत्मा होना कभी भी संबब नहीं है एक नास्तिक ब्यक्ति को महत्मा कहाना ये हिंदों की बहुत बड़ी भूल है इसको जानना पड़ेगा इसलिए जाने भी न ये सब पात दलत पढ़ा जा रहा है अनिल जुवल जी ये हिंदू सनातन धर्म को चोट पहुँचाई कांग्रेश ने ये नकली बावा कांग्रेश ने ही बनाए जिहाद जिहादियों के कहने पर आखर वो तो है ही पर वो तो देन है पर उसमें केबल आप नहरू को बोलेंगे तो बाद बनेगी नहीं उसमें मोहंदास करम चांद धांधी के हाथ छोटे है क्या कभी मौका मिलेगा मैं सुना दूंगा मोहंदास करम चांद धांधी और नहरू ने सत्त सनातन वैदिक्स धर्म पर जो कूटरागात किया है इस कूटरागात करने से स्वामी शद्दा नंजी ने कॉंग्रेश को छोड़ क्या था आज कोई भी आरिये समाज के लोग अगर कॉंग्रेस में हैं तो वह आरिये समाजी नहीं है चाहे वह अपना क्या है वह दिल्ली के मुक्मंत्री भी रहे हैं और दिल्ली के लोकसभा के अद्दक्ष भी रहे हैं सद्दानन शास्त्री क्यार नामतान का मालवय नगरवाले को दामाद गुर्कुल के सनातक है स्वामी शद्दानन के जीवनी को नहीं पड़ा फैर के हिंदू शब्द गलत है आपको सनातन शब्द का प्रयोग करना चाहिए हाँ हिंदू शब्द गलत है शनातन तो मैं बोली रहा हूं जब नाम आपका पढ़ गया आपने तो श्वह चाहर कर दो कह रहें कि महान बागबाजी से पूछेंगे और मों भागबाजी क्या करें रहें रहें हिंदु कर रहें हो गया होगा या घ्लत बयानी करें लोग अग्या नौसे दस तक समय दिया था दस बच करके इस मिनट हो गया है अब मैं आप लोगों से रुखसती चाहूंगा सभी मित्र शेयर करें हाँ हरी जी बॉल ठीक करें अब सभी मित्र शेयर करें यह हमारी मित्र मंडली लोग रहे हैं अच्छाय है सब वही घूंग करके आ रहा हे शरीर के मरने के कितने समय बाद आत्मा का पुनर जनम होता है यह आनदी लिख रहे हैं और वह आत्मा कहा रहती है भाई इसमें वो मैं कल देखा था वाटसप में भी आप लोगों ने किया हुआ था तो इसमें आरिय समाज के बिद्वानों में भी इखतलाफ है और आरिय का मानना है कि देनन देर जनम लेती है आत्मा शरीर धारन करता है और कुछ लोगों ने माना है कि कुछ दिन के बाद कई दिनों के बाद उभी चलन करने के बाद पर रिशीद एननन की माननेता क्या है यजरुवेत के चालीसवा अध्याय को पढ़ लेंगे आप वहाँ पर तिन चार मंत्र को पढ़ेंगे तो उससे पता लग जाएगा वहाँ पर इस पश्ट्रिकरन दिया है रिशीद एनन ने तो रिशीद एनन की जो माननेता है वही माननेता हमारी है हम किस बिद्वान ने क्या किया है उसकी जिम्मदार मैंनी मूँ पंकस हैनी के लिए वी वेस्टन थेरो है मानव तब से है जब प्रतिवी पर जीवन संभव हुआ किसी जीव के लिए वह तो ठीक है पर कुछ लोगों का ख्याल है रिशीद एननन ने सूरिये में भी बसते हैं लोग तो कुछ लोगों ने बिशेश करके तारीक जमील क deben कैए ऊसंबी लिखा bye रिश्यदन क्या खोया पाए उसको यह पता नहीं है जो जहां जनम लेते इस बातावरान में जनम लेते उसे बातावरान में उसको जीने में क्या पदती है है गोबर किला जनम लेता है कि नहीं उस डिला को लाकर के आप पलंक पर रह पाईगा किल्या तो ज रहाएगा तो सूर्य में जो जनम लेते हैं को बसू है बसने का नाम बसू है वहां जो जनम लेंगे वह रहें इसमें कोई असुविदा वाली बात है देखिए मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरे बनाई हुए बहुत सारे ऐसे शिष्य मंडली हैं और परमात्मा की असीम अनुकंपा है कि यह लोग चुटकी में चुटकी में चाहे इसत हो इसलाम हो या पौरानिक उन विद्वानों में हमारे बावुकातिक अयर जी जो लोगो नहार बच्चे हैं और इनोंने जो रामायन पट्पुनी करने वाले ंवहे वीडियो बनां करके उनलों को है बाद में आप मेरे साथ जुड़ करके काम करेंगे मैं अभी पिछले दिन बता है कौन आ रहा है डिवेट करने के लिए आओ मेरे एक काति का यह और मालदा का रहने वाला बिप्लम मंडल इस दो को हरा करके दिखाओ और वैसा ही अनेक है भारत के जिस प्रांट में आप बोलेंगे उस प्रांट में मैं दे दूँगा अभी कतर से आई वे हैं एक सिन्हा सहाव जो कतर में थे पहले कतर में रहते हुए मेरे साथ जुणे हैं जो जमशेदपूर के रहने वाले हैं वो भी चुटकी में उड़ा रहे हैं जमशेदपूर के इस्लाम वालों को अभी राची में भी एक है मैं अभी उनका नाम लेना नहीं चाहता तो इस तरीके से जहां कहीं आप बोलेंगे उस सहर में अपने कति कातिका या जी क्या लिखते हैं मैं कातिका या रूए मेरा प्रश्ण यह है कि कुरान में कहीं जानवरों पेड़ पौधों आदी में हात आत्मा लिखा है या नहीं इन्होंने नहीं माना है कि इन्होंने नहीं माना है कातिक जी आपके पास जो सत्यात्प्रकाश है अगर वो मिलावटी नहीं है तो उसे हम तक पहुंचानी करें वर्तमान समय में डाक्टर सुरेंद सत्यात्प्रकाश आप जजर गुलकुल सब्स कि रिशीदेव से संपर कि दिए रिशीदेव.com से संपर कीजिए वह आपको भेज देंगे कि सनातन धर्म में जायज है नहीं मुर्ति पूजा वेद में नहीं है वेद विरुद्ध है मुर्ति पूजा के लिखा है जावो बरबर मंदलन हो रहा है तो खांदान क्या नहीं है और नहीं किसी का खंदलन करते हम यथा चीजों को दर्शाते ही यथा चीजों को बत लाइए शरीर के मान में भी मैं बोल दिया आपको प्रचार के लिए किस चीज की आवशकता है पंडे जी पहली बात तो प्रचार के लिए मेरी आवशकता है एक अच्छी सी स्टूडियो की अगर चीज से बना के जिसके अपार्डिंग हो और एक टेकनिकल हैंड चाहिए मुझे जो मेरा काम करे लेकिन टेकनिकल हैंड भी वो होना चाहिए जो पुरान को भी जानता हो क्योंकि जादतर वीशे मेरा पुरान और बाइवेल ही रहता है जानने वाला हो तो वह मैं आद गया पहला काम तो यह है कि अच्छा साहे स्टोडियो बना करके दिया जाये से में निरंता है मैं इन्यौटीव में यूटूब में जितना भी वह एक भी सवाल के जवाब मेरी चुनोथि है कुली चुनोथिहृं है वीडियो के मॉलदम से जवाब है ताँ जवा नहीं तो पहली बात यह है मैं एक गरश्टी हूं मेरा चिंता आपको करनी होगी तो यह हो जाए तो मैं दावा के साथ कहता हूं कि सत्व सनातन वैदिक धर्म जो मनुश मात्र का धर्म है जो स्रिष्टी के आदी से है वेदो अकिलो धर्म मुलम वेद विश्यो अकिल के धर्म का मूल है वेद इश्वरी के जनता जनारदनों के बीच पहुचा दूँगा यह मेरी दावा है और मेरी सब बवस्ता आप लोग के हाथ में है आप लोग करिए मेरे से जो काम आप ले सकते हैं वो काम लीजी और मेरे जीते जी काम लेना संबब होगा मेरे जाने के बाद काम नहीं ले पाएंगे पर रिवकातिक आयर के पास जाना पड़ेगा और जितने लोग मेरे करने के लिए भी तो मोयाक करना पढ़ेगा आपको और कुर हुआ कर प्रयास आप लूग का है आगर मैं इतना तैयार किया हूं है आप लोग कि वबस्ता अच्छी हो में तयार कर सकता हूं और मैं तो बोला था दिल्ली में तो एक ने मुझे बुला लिया था हम उब देशक बिद्दले बनाएंगे ये करेंगे वो करेंगे पर किया कुछ नहीं फिर मुझे वहां से लौटना पड़ा अभी दिल्ली परतियस सभा ने भी बुलाया था वह भी टैफिस हो उनका वी क्या काम तो यह सारा काम ग rené किलिए क्या सुव दा चाहिए वो kommữa करा दिरा यांशी हों मेरे से क्या काम लेना चाहते हो बोलो कि मुझे त congregation कि मैं जबरदस्फी चिपक रह video को में मेरी आवश्यकता नहीं है समाज में ऐसा लग रहा है इसलिए मेरे घरवाले भी असन तुछ रहे के खामा खा आप क्यूं यह सब भजीता कर रहे हैं पर खामा खा नहीं मैं जो जानता हूं वो जानकारी दुनिया वालों को देना जरूरी समझा मैं यही करतब मानता हूं और यह सारा करतब मैं आप लोगों तक पहुचा करके आप जैसे इसमें हमारे भाई अपने हिवांशु मोहन पाठक जी एक इंजिनियर हैं और बहुत दिनों से मेरे साथ जुड़े हुए थे लेकिन उन्होंने देखा मेरे की यह कारिये को एक सौफ्रियर इंजिनियर हैं एक कंपूटर इंजिनियर ह अचे परिवार से हैं संसकारित परिवार के हैं अच्छे माता पीता के हैं ब्राम्न कूल से तालूग रखने वाले हैं लेकिन जर्मना ब्राह्मन मों नहीं मानते आज की दिन में वो एक दयानंदी है और ये भी सुन लीजिए हमारे मित्र मंदल योग वो मेरे साथ जुड़ करके अर्वी भी सीख रहे हैं और संस्कित भी सीख रहे हैं आश्टा धाई याद कर रहे हैं को एक लाँ रख्याद कराय कि यश्वन दंध मेहता जींग को जो यह रस्वं में जीए हैं तरी प्रेटी के प्रॉफेसर है मेरी बेटी को स्वाप्षेसर्च को असमों एक याद होगया था उस्से और पर करके दिया और हमारे महता जी उसको सुन-सुन करके यादि किये तो महता जी भी RSS के कारी करता थे जम्मू के मैंने उनको देयनन्दी बनाया हिमान्शु मोहन पाठक भी RSS के स्कूल से निकले विये हैं RSS के कारी थे लेकिन वहाँ पर देखा उन्होंने जूट को को जाना समझा परखा आज के दिल में देयनन्दी हैं ऐसा ही अमारे कातिक एयर जी हैं कातिक एयर जी पौरानिक परिवार से हैं लेकिन रिशी देयनन्द की मानिता को उन्होंने अपने जीवन में उतारा है है ऐसे एक दोनी में कितनी लोगों का नाम लेता रहूंगा उससे समय करावगा समय जादा चला जाएगा भाई साड़े दस हो गया है इसलिए मैं चाहता हूं कि आज भर मैं यहीं अपने को रोक रहा हूं अगले अगले रही बार को कौतो कॉतो काचे हवे पुस्तो कॉतो क्षापबा जुननो आज चाचा चाचा वह थो खोड़ो छबे पुस्तो क्षापबा जुननो है तो आमरी एक पुस्तो के इस मै अज चाहबी रह लेगे ते सब्सक्राइब करना है यह आप लोग अगर सब काम इस तरीक से जिम्मदारी के साथ उठाएंगे और मेरे इन पुस्तकों को तो मैं लिखा ही हूं इसको बंगला में और किसी भाषा में आप लोग डांस भार सकता हूं लेकिल मेरे पास इतना समय नहीं हो रहा है और बंगला जान-बुझ करने इसलिए नहीं लिखा कि बंगला में काम करने से उतना रिस्पॉंस नहीं मिलता मुझे, आज बिश्व के आंगल में लोग मुझे जानते हैं, वो हिंदी में काम करने के करदा, बंगाल में काम करते होते हैं, तो केवर बंगाल वाले ही जानते हैं, बंगला देश वाले जानते पुष्टक का जो ये वेद और कुरान की समिक्षा है इसको अमरीका से एक लिए अंग्रेजी में अनुभाद करके दिया है मैं एक को प्रूफ करने के लिए दिया हूं प्रूफ देख करके मुझे देंगे वो उसे भी छपवा सकते है तो इस तरीके से काम बहुत है और मैं ये बता रहा हूँ कि मेरा जो किया हुआ काम है मैं ये बिना सत्र लगाए काम कर रहा हूँ मेरा कोई सत्र का नहीं है मेरा ना लगू गुर्कुल है ना ब्रिहद गुर्कुल है मेरा चलता फिरता गुर्कुल है चलता फिरता मदसा है चलता फिरता सत्र है चलता फिरता स्कूल है पर इस स्कूल से जितने निर्मित निकल रहे हैं वो और जगा वो निर्मान नहीं होगा जैसे मैं बोला ना कातिकायर जी का नाम लिया ऐसा निर्मानने होंगे क्योंकि दो दुल में आचारी बनने से वह आचारी थोड़े बनेगे एक तो आपने नाम से आरियवत्र लिख रखा है आरियवत्र जब एक देश का नाम है तो इस तरीके से मैं निवेदन कर रहा हूं कि यह मेरा काम जो है को आप लोग समालिये मेरे जीते जी क्या काम ले सकते हैं कुण्डी जी आपना के शहयोग कोरने को तैयार हूं ठीक है साब करने को तैयार है तो हर वीडियो के नीचे लिखा होता है वेद प्रचार के लिए करें उसमें मेरा यूपियाई नंबर है बैंक नंबर है जो कुछ भी है जैसा आप कुछ इसंदे करें पत्रा कि अच्छा अच्छा बोले दिला मामे मानिक कुमार बाबु के शेंद्बव के पुण्डिजी नमस्ते अब यह तो आगे पूड़ दी जी भाई अपने के अच्छा इस्वाशा का इस्तिमाल ना करें यहां सब भाषा पर इस्वाशा कितना संकी नहीं देखिएगा मैं बोला था अभी एद के दिन में मुरादबाद में एक लड़की आधा कपड़ा पैंड कर लड़कों के गले लग रही है लड़के यह अधार में हराम मना नहीं के बर्व हराम है और चुपा कर रखने वाली चीज़ को का जाता है और ममता बेनर जी की भाई साव अधार नूरु रह्मान अपने लड़की को क्यों नहीं हो रहा है शाड़क में बच्चे चिपके उनको यह क्यों नहीं हो रहा है पर इसलाम कितना संकेन है वो तो मैं आपनों को बता दिया हूँ कि बहुत अच्छा पंडीजी मैं नेपाल से हूँ जी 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 सुन्टू राजी जी आपके नेपाल में मैं बहुत बार गया हूं पामाई 85 से निरंतर जाता रहता हूं पंडीजी प्रकाश की वी यहां अजी असल में करना पर देंगे इसलिए तो मैं बोलना हूं कि टेकनिकल हैंड करा दीजी तो मैं और काम करता हूं उसके बाद मैं हख प्रकाश भी दूंगा बताया था वादा किया था और उसके जवाब में जो चौद्वी का चांद पंडीचमपती ही मैं ने लिखा उसका भी इच्छा म करता है और मैं किसी को रखने केरे पास तो आप लोग यह सब बवस्ता करें आप लोग यह सब बवस्ता कराएंगे जबके मोदी जी गुजरात के मुकुमंत्री थे ना तुम दिनों में मेरा सबसे पहला ओपें चैलेंज्ज टू डाक्टर जाकी नाई के वह पंडित प्रूथ विजदम 2008 के नाम से मेरा साइट बनाता वो यह श्वंक में था राजबीर आ रही है बैंक वाला मुरदाबाद के मुरदाबाद के नाम से जानते और यह अगनी वीर जो के संजीव ने वर यह मिल करके मेरा साइट बनाया था लेकिन उसने मेरा वो पास्वार्ट दिया नहीं और उसको खतम करके फिर वो आगनी वीर को जगन दिया उस समय उनौकरी करता था खर यह विश्वास घात किया है मेरे साथ मेरे बहुत सारे डॉकुमेंट्स को अपने पास ले करके वो हजम कर दिया मुझे लोटा करके नहीं दिया मेरे वो फिल्म बनाया था डॉकुमेंटरी फिल्म बनाया था वह भी मुझे आज तक नहीं दिया यह सब काम हुआ है वह आगली बीर आप सब वो से निवेदन है कि हिंदी भाषा में टिप निदे जी हाँ जी बिल्कुल अतुल वह आपने बिल्कुल ठीक का कि अंग्रेजी पढ़ने में वहां मिला मिला करके पढ़ने में परशानी होती है और कुछ भी है पर दस बच करके 40 मिनट हो गया है मैं आज तक यही विराम देना चाहता हूं और आप सब लोगों से करबद प्रात्ना यही करूंगा कि मिले इस वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए औरों तक पहुचाने के लिए जितना साधन आप लोगों से सके वो जुटाईए और मेरे काम को करने के लिए जो जो साधन के लिए मैंने बताया उस पर लोग का क्या सयोग है क्या सयोग कर सकते हैं ये ह्पीडियो के नीचे छी ने मेरा संब जाता है उसमें आप काम कर सकते डाल सकते है पर पेटी मेरा कामки कर रहा है मैं नहीं समझझ पाया कि उसका क्या कारण है टेकनिकale हैंन नहां होने के कारण पेटी एम को मा चलाने पारहूं उसमें क्या कुछ राशी है Eigen और देखने पारहूं व ale कि मेरा आई उसमें क्या परशानी है मुझे नहीं मालू तो आप सब लोगों के ऊपर ये जिम्मदारी है कि महंद्र पाल ARIE की जीते जी महंद्र पाल आरिये से क्या काम ले सकते हैं अप लोग लीजिए इनी शब्दों के साथ आप सब लोगों को नमण करता हुआ आप सब ल अगले लेवी बार फिर नों से दस बजेत है, पुना हम मिलेंगे इनी शब्दों के साथ सबको नमस्ति.